Back our channel civil engineers bro. जी हाँ दोस्तों, फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे वीडियो में बिहार तकनीकी सेवा आयोग में आ, वर्तमान में जो जूनियर इंजीनियर यानी कनीय अभियंता के लिए काउंसलिंग चल रहा है, उसके रिगार्डिंग एक Latest Update आया है कि अगर आपने कोई Documents Counciling के दौरान जमा नहीं करवाई है, ठीक है, तो उसके लिए एक निर्धारित डेट दिया गया है, आप जाकर जमा कर सकते हैं, वेरीफाई करवा सकते हैं विथ ओरिजिनल, ठीक है। तो उसी को ऑफियल, ऑफिशियली के माध्यम से आप सभी तक पहुंचाएंगे। और इससे पता चल रहा है कि रिज़ल्ट में जो फाइनल रिज़ल्ट आने वाला है उसमें भी डिले होगा, ठीक है। तो जैसे सुनने में आ रहा था कि जनवरी में, मतलब जहाँ तक पता चल रहा था कि जनवरी के माह में जो है लिस्ट प्रकाशित कर दिया जाएगा, तो ऐसा लग नहीं रहा है कि जनवरी माह में रिज़ल्ट प्रकाशित कर दिया जाएगा। फ़िलहाल जो नोटिस आया है, ठीक है, उसको आप सभी के सामने रखते हैं और सारा डाउट क्लियर करते हैं। तो स्क्रीन पे देख पा रहे हो आप लोग, बिहार तकनीकी सेवा आयोग 19 हार्डिंग रोड पटना। आवश्यक सूचना ये है कि जो विज्ञापन संख्या जीरो वन ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस कनीय अभियंता हेतु काउंसलिंग के लिए चयनित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि काउंसलिंग के समय जिन अभ्यर्थियों को कोई प्रमाण पत्र छूट गया हो, वे दिनांक 18/1/2021 तक आयोग कार्यालय में मूल प्रमाण पत्र का सत्यापन कराते हुए छाया प्रति जमा करेंगे। तो जैसे आप सभी का, आप लोग ने काउंसलिंग करवा लिया है और फिर भी काउंसलिंग के दौरान कोई Documents आपसे रह गया हो जो कि आप कार्यालय में वेरीफाई यानी काउंसलिंग नहीं करवाए हों, जमा नहीं किए हों, तो 18 जनवरी 2021 तक का डेट दिया गया है, उस डेट तक आप लोग जाकर जमा कर दें, ठीक है। अन्यथा उसके बाद क्या होगा कि आपका जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा। देखिए उसके बाद क्या लिखा हुआ है, तक आयोग कार्यालय में प्रमाण पत्र का सत्यापन कराते हुए छाया प्रति जमा कर सकते हैं। उक्त प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 17/2/2020 के पूर्व का निर्गत होना आवश्यक है। तो ये क्वेश्चन जो है, जितने भी कैंडिडेट थे सबके मन में था कि सर कौन सा Documents लेकर जाना अनिवार्य है, जाति अवश्य, एनसीएल, ठीक है, ईडब्ल्यू, तो ये सब पुराना वाला चलेगा, यानी 17/2/2020 के पहले का होना चाहिए, ठीक है। नया वाला भी ले जा सकते हैं लेकिन नया वाला का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो उसके पहले का जो भी प्रमाण पत्र होगा वो ले जाना अनिवार्य है। तो उक्त तिथि के पश्चात आवेदन जमा नहीं किए जाएंगे। अगर 18 जनवरी 2021 के बाद अगर आप लेकर जाते हैं ऑफिस में तो स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है, वहाँ पे आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो अभी समय है, आज हो गया है 7 जनवरी और 18 जनवरी तक का समय दिया गया है आपको, ठीक है। तो कोई भी आपसे भूल चूक रह गया हो डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, तो जाके कार्यालय में जमा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इस क्रम में कोटि सुधार अथवा किसी प्रकार के सुधार अथवा अन्य किसी प्रकार का आवेदन स्वीकार नहीं किया जा सकता है। तो ये सब जो है मुख्य बिंदु है जो कि आप ध्यान रखेंगे कि इस क्रम में कोटि सुधार मतलब कि कास्ट कास्ट का सुधार या किसी पर के करके सुधार, किसी प्रकार का अन्य सुधार जो है नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो ये, ये समथिंग था न्यूज, ठीक है, जो कि आप सभी तक पहुंचाना था। I hope कि ये सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। तो आप लोग भी कैंडिडेट में जो अभी तक कुछ प्रमाण पत्र जमा नहीं किए हैं तो 18 जनवरी 2021 तक जमा कर ले, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।